जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा, क्योंकि आप काफ़ी भाई पूछ रहे थे कि भाई मेरिट कितने तक जा सकती है, हमारा नंबर आ सकता है, कट ऑफ कितनी जा सकती है हाईएस्ट। क्योंकि मैंने दोस्तों आपसे पूछा था कि आपका जो पेपर आया यहाँ पर आप टेलीग्राम पर चेक कर सकते हो। मैंने आपसे पहले ही पूछा था कि आपका एग्ज़ाम जो है कैसा हुआ था, पेपर कठिन था आसान था, कि काफ़ी बच्चे बोल रहे थे कि पेपर ईजी था, कुछ बोल रहे थे कठिन था, लेंथी था। लेंथी के दोस्तों आपके ज़्यादा मैसेज थे। एक बार कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि जो आपका एग्ज़ाम था वो आपका किस प्रकार का गया था और कितना है दोस्तों आपके क्वेश्चन जो बिल्कुल सही बैठे थे। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ कि पहले कि आपकी कट ऑफ जो है कितनी जा सकती है। देखिए दोस्तों आपकी जो नंबर आने का है वो दोस्तों आपके वैकेंसी के ऊपर है। जिस पर ज़्यादा वैकेंसी होगी, बच्चे कम होंगे तो उसकी कट ऑफ भी दोस्तों ज़्यादा नहीं जाने की है। फिर भी आपकी अप्रोक्स मान के चलते हैं कि आपकी अगर सेल्फ सेंटर है, सेल्फ सेंटर है दोस्तों, आपको अगर 160 भी आप करेक्ट है, 160 से लेकर 170 तक आपकी यहाँ पर नंबर बन रहे हैं टोटल, तो आपका नंबर पक्का आना है अगर आपका सेल्फ सेंटर है तो दोस्तों 160 से लेकर 170 तक आपका यहाँ पर बन जाएगा। अगर फादर रिलेशन हो तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, 160 भी आपके सही है। फादर रिलेशन हो तो कोई दिक्कत नहीं, आपका नंबर 100% आ जाएगा। 160 अगर आपके 160 से लेकर 165 भी बन रहे हो, लेकिन सिर्फ सेल्फ सेंटर होना चाहिए और वो भी फादर का रिलेशन, तो आपका 100% इसमें नंबर आ जाएगा 160 से 165 के बीच में। अगर आपका ब्रदर का है तो आपका 170 मान के चलिए, क्योंकि 170 भी दोस्तों हर एक सेंटर में आपकी अलग अलग वैकेंसी होती है। देखिए कोई कर्नल तो मैं भी नहीं हूँ कि आपको करेक्ट बता दूंगा कि इस सेंटर में इतनी भर्ती है। एक अनुमान होता है कि जिस प्रकार से पिछली बार जो वैकेंसी आई होगी उस हिसाब से यहाँ पर अनुमान लगाया जाता है कि हाँ भी इस बार इतनी सेंटर में वैकेंसी हो सकती है। लेकिन आपको मैं एक बात बताता हूँ, जो भी आपको ये बताता है कि सेंटर में इतनी वैकेंसी है, क्योंकि कुछ कुछ सेंटर ट्रेडमैन की आपकी वैकेंसी ओपन करते हैं, आपकी जीडी की कोई भी वैकेंसी ओपन नहीं होती, तो इसलिए कोई भी आपको कंफर्म यह भी नहीं बता सकता कि सेंटर में इतनी भर्ती है। लेकिन केवल आपका एक अनुमान है कि अनुमान से बताया जा सकता है कि सेंटर में इतनी वैकेंसी हो सकती है। यहाँ तक कि खुद वहाँ पर जो क्लर्क है उनको खुद को नहीं पता रहता है कि यहाँ पर कितनी वैकेंसी है। केवल वो भी एक अनुमान बता सकते हैं कि इस बार इतनी वैकेंसी है। आपने देखा होगा भर्ती देखने आप जब जाते होंगे तो जब आपका सब कुछ कंप्लीट हो जाता है, बस आपका रिटन एग्जाम बच जाता है, तो वहाँ पर जो फौजी रहते हैं वो कहते हैं कि आप अब नब्बे परसेंट फौजी बन चुके हो, बस दस परसेंट आपका अब एग्जाम रह रहा है। तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना कि भाई किस किस भाई ने ये बात सुनी हुई है जो भी भर्ती देखने गए होंगे। आपको बता देता हूँ कि अदर सेंटर का दोस्तों अदर सेंटर का बहुत कम चांस होता है। जब हो सकता है किसी सेंटर में ज़्यादा वैकेंसी बच रही हो, अपने सेल्फ सेंटर वालों के नंबर कम आ रहे हो। सपोज करो आपका जो सेल्फ सेंटर है उसके आपके डेढ़ सौ नंबर आ रहे हो, जो अदर सेंटर है और उसके आपके बैठ रहे हो एक सौ पिचासी, तो वो दोस्तों एक सौ पिचासी वाला बंदा ले लिया जाएगा, बेशक आपका अदर सेंटर का ही क्यों ना हो। तो दोस्तों आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि आपकी एक सौ साठ से लेकर एक सौ सत्तर आप अपने सेल्फ सेंटर मान लीजिए जिसका भी है, और आपका एक सौ अस्सी से लेकर एक सौ पिचासी दोस्तों आपका अदर सेंटर जो जिसके भी इतने नंबर बैठ रहे दोस्तों उनका सिलेक्शन पक्का है। इस बार जो भी आपका रिजल्ट आने वाला है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। जिसका फादर रिलेशन है 160, 165 भी नंबर टोटल बैठ रहे हो तो उसका नंबर आपका आना ही पक्का है। आपको ये गारंटी मैं देता हूँ कि 160, 165 जिसका बैठ रहा हो सेल्फ सेंटर में फादर रिलेशन, उसका दोस्तों नंबर कहीं नहीं कट सकता, उसका नंबर आएगा। बस दोस्तों किसी किसी सेंटर में जैसे आरवीसी सेंटर हुए, इस प्रकार के कुछ छोटे छोटे सेंटर उनमें दोस्तों वैकेंसी बहुत कम आती है, 10, 12, 15, तो इनमें दोस्तों कंपटीशन थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो अदर सेंटर इसमें बिल्कुल भी चांस मत सोचना कि अपना अदर सेंटर रहता है। जो भी छोटे छोटे सेंटर उनमें अदर सेंटर के कुछ भी चांस नहीं रहता है। जो हाँ काफ़ी थोड़े वैकेंसी इनमें ज़्यादा आती है उनमें अदर सेंटर के चांस होता है। और दोस्तों जैसे भी आपको रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएंगे तो हम अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको ज़रूर बताएंगे कि आपके इस सेंटर का रिजल्ट आ चुका है। आने वाली जो भी भर्ती होंगी उसकी जानकारी भी हम आपको इस चैनल के माध्यम से देंगे। तो यहाँ पर सब्सक्राइब का ऑप्शन है, जिस भाई ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए या तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है टेलीग्राम चैनल की, वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर सकते हो। ये यहाँ पर अबाउट सेक्शन में जाकर नीचे यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यहाँ पर ज्वाइन टेलीग्राम चैनल, यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो आप Telegram Group को। इस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं हम आपसे फिर किसी और नेक्स्ट अपडेट के साथ।